Hello friends, welcome back to my channel. So guys, screen पर आप मेजरमेंट देख सकते हैं, इसी के अकॉर्डिंग हम ये kurti बनाएंगे। एंड यहाँ पर हम dori waist kurti बना रहे हैं जिसको हम दो मीटर फैब्रिक से बनाएंगे। सो दो मीटर फैब्रिक में ज़्यादा से ज़्यादा घेर वाली kurti कैसे बनाएं, आज की वीडियो में हम यही देखेंगे। तो सबसे पहले आ, मैंने दो मीटर फैब्रिक ले लिया है और ये मेरा रियॉन फैब्रिक है। अगर आपको फोर्टी से ज़्यादा की लेंथ में kurti बनानी है तो आपको फैब्रिक थोड़ा सा एक्स्ट्रा लेना पड़ेगा। तो मुझे फोर्टी टू की इसकी रेडी लेंथ रखनी है, तो यहाँ पर मैंने फैब्रिक छः इंच एक्स्ट्रा लिया है। अब देखिए, सबसे पहले मैं आपको इसकी लेंथ और विड्थ दिखा देती हूँ। जो इसका अर्ज़ है वो इक्यावन इंच है, यानी इसका जो पना है वो ठीक ठाक है। इसके बाद हमने इसकी लेंथ चेक करनी है। सो किनारे वाली साइड से मैंने फैब्रिक को डबल फोल्ड किया है और डबल फोल्ड करने के बाद जो इसकी लेंथ है वो देखिए तैंतालीस इंच है, यानी ये दो मीटर से सिक्स इंच एक्स्ट्रा है। अब डबल फोल्ड करेंगे किनारे वाले साइड से और इसको हम फोर फोल्ड कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पर हम चारों तरफ से पिन लगा लेंगे। ये देखिए हमारी ओपन साइड है और यहाँ से भी इसकी फोर लेयर है और ये वाली साइड जो है हमारी ये फोल्डेड साइड है। सो फोर्टी थ्री इंच इसकी लेंथ है एंड जो इसकी विड्थ है वो ट्वेंटी फाइव पॉइंट फाइव इंच है, यानी फोर फोल्ड करने के बाद जो है ये साढ़े पच्चीस इंच है। अब इस साइड से हम अपने शोल्डर की मार्किंग करेंगे। तो मैं बोट नेक बना रही हूँ जिसके लिए मैं साढ़े सात इंच पर मार्किंग करूँगी। इसके बाद हम शोल्डर से हाफ इंच नीचे की तरफ एक मार्क करेंगे। सो ये मार्क हमने हाफ इंच पर करना है और फोल्ड साइड से हम साढ़े तीन इंच पर मार्क करेंगे और इन दोनों पॉइंट को इस तरह से स्लांटली मार्क कर देंगे। सो इस तरह से हमारी कंधी डाउन हो चुकी है। इसके बाद देखिए हमने यहाँ पर आर्म होल की लेंथ लेनी है और आर्म होल की लेंथ मैं सेवन इंच लूँगी। इसके बाद सेवन के सामने हमने सीधा मार्क करना है जो हमारी बस्ट लाइन होगी, यानी हमने चेस्ट का फोर्थ पार्ट करना है और मार्क करना है। तो मैं यहाँ पर टेन इंच पर मार्क करूँगी। इसके बाद हमने शोल्डर पर इंची टेप रखना है और अपने वेस्ट की लेंथ लेनी है। तो मैं यहाँ पर फिफ्टीन इंच पर मार्क करके कमर का राउंड लूँगी। सो ये हमारा एट इंच पर कमर की फिटिंग रहेगी। अब दोनों पॉइंट को एक दूसरे से लाइन अप कर देंगे और आगे की तरफ डेढ़ से दो इंच सीमिंग अलाउंस ले लेंगे इस तरह से। इसके बाद जो हमारी कमर का सीमिंग अलाउंस है, यहाँ पर हमने इंची टेप रखना है और इस कॉर्नर पर मिला देना है। सो तिरछा करके इंची टेप को हमने कुछ इस तरह से रखना है और मार्क करना है। सो गाइज, वीडियो में एंड तक बने रहें और मैं आपको स्टेप बाय स्टेप दिखाती जाऊंगी। अब देखिए फ्री हैंड से हम अपने आर्म होल की शेप देंगे। सो सबसे पहले हमने अपने बैक आर्म होल की मार्किंग करनी है और उसके बाद हाफ से पौन इंच अंदर की तरफ हम फ्रंट आर्म होल की मार्किंग करेंगे इस तरह से। तो लीजिए मार्किंग हमारी कंप्लीट हो चुकी है। इसके बाद हमने कटिंग करनी है। तो सबसे पहले हम कंधी डाउन करेंगे हाफ इंच। इसके बाद हम अपने बैक आर्म होल से कटिंग करना स्टार्ट करेंगे।
एंड गाइज वीडियो में कोई ऐसी बात जो मैं आपको अच्छे से नहीं समझा पाई हूँ, आप मुझे कमेंट में पूछ सकते हैं, जहाँ पर मैं आपको डेफिनेटली रिप्लाई करूँगी। तो देखिए ये कटिंग हमारी कंप्लीट हो चुकी है। इसके बाद देखिए जो आगे की तरफ ओपन वाली साइड है, यहाँ पर हमने ऑलरेडी पिन लगा रखी है इसकी किनारे वाली साइड में। अब जो इसकी हमारी ये किनारे वाली साइड है, इसको हमने कमर की साइड इस तरह से मिलाकर रखना है। तो पहले हमने इसके चारों लेयर बराबर कर लेनी है और यहाँ से कमर की साइड से हाफ इंच ऊपर चढ़ाते हुए इसका सीमिंग अलाउंस रखकर इसको सेट कर लेना है। अब इसका कोना थोड़ा सा कट कर देंगे इस तरह से। अब देखिए जो हमारी कुर्ती की यहाँ से ये वाली साइड है, ऊपर की तरफ तीन इंच पर एक मार्क करेंगे और इस मार्क को पीछे की तरफ गोलाई देते हुए मिला देंगे। अब यहीं से आगे की तरफ और हमने गोलाई देनी है ऊपर तक इस तरह से, और इसको भी हमने सीधा करके मार्क कर देना है। इसके बाद हमने बिल्कुल इसी मार्किंग पर कटिंग कर लेनी है। अब देख, आप देख सकते हैं यहाँ पर जो हमारी कुर्ती का फ्लेयर है वो कितना ज़्यादा हैवी हो गया है। तो मैं आगे तक इसको ले लूँगी। इसके बाद साइड से जो हमारा अनइक्वल हो रहा है उसको भी हम कट कर देंगे। तो ऐसे ये हमारी चार कलियाँ कुर्ती के साइड में आएंगी, जिससे कुर्ती का फ्लेयर बढ़ जाएगा। अब देखिए कलियां कट करने के बाद जो ये हमारा फैब्रिक बचा है, इसमें से हम स्लीव बनाएंगे और नेक के लिए फैब्रिक यूज़ करेंगे। तो इसको मैंने अच्छे से बराबर मिला कर रखा है और यहाँ पर मैं ग्यारह इंच पर मार्क करूँगी अपनी स्लीव के लिए, और इस मार्क को हमने सीधा कर लेना है इस तरह से। अब यहीं से मैं कट कर लूँगी। सो जो एक्स्ट्रा हमारा फैब्रिक निकल रहा है, यानी आर्म होल की शेप की जो कटिंग है, इसको हम नेक के लिए यूज़ करेंगे। तो इसको मैंने इस तरह से सीधा कर लिया है। अब इसकी चार लेयर है और इसको हमने यहाँ मिलाकर रखना है। फोल्डेड साइड कुर्ती की फोल्डेड साइड से मिलाकर रखनी है इस तरह से। अब नेक की विड्थ मैं साढ़े तीन इंच पर मार्क करूँगी, फोर इंच पर ये इसकी नेक की विड्थ रेडी हो जाएगी। और जो नेक की डीपनेस रहेगी वो मैं साढ़े चार इंच लूँगी इस तरह से। अब यहाँ से भी साढ़े तीन इंच पर एक मार्क करके हमने बॉक्स बना लेना है एंड इसमें अपने नेक की इस तरह से शेप दे देनी है। इसके बाद हमने नेक की साइड से कट कर लेना है। तो फ्रंट और बैक के नेक हम एक जैसे बना रहे हैं, यानी इक्वल बना रहे हैं। इसके बाद देखिए जो नेक की स्ट्रिप है इसको कट कर लेंगे। तो इसकी चौड़ाई एक से डेढ़ इंच की ले लेंगे इस तरह से। तो ये दो स्ट्रिप हमारे नेक की कट हो चुकी हैं। इसके बाद हम कुर्ती में से एक पार्ट निकाल देंगे और इसको हमने दोबारा से बराबर मिलाकर आर्म होल की एक्स्ट्रा कटिंग कर लेनी है, जो ये हमारी कुर्ती का फ्रंट पार्ट बनेगा। और यहाँ पर ये छोटे से नॉचेस लगा देंगे जो हमारी कुर्ती के चेस्ट की फिटिंग के हैं। अब देखिए ये हमारी जो चार कलियाँ हैं वो दो फ्रंट में आएंगी और दो बैक वाले पार्ट में आएंगी। तो देखिए किनारी वाली साइड को हमने इसके साथ जॉइंट करना है इस तरह से।
सो कोने वाला जो पार्ट है वो कमर की तरफ आएगा और फ्लेयर वाला नीचे की तरफ। अब यहाँ से हाफ इंच का दबाव लेकर हम इन कलियों को इसके साथ सिल देंगे। तो चारों कलियों को हमने दोनों पार्ट में बिल्कुल इसी तरह से सिल देना है। इसके बाद हम नेक बनाएंगे। तो ये हमारे नेक की स्ट्रिप है, इसको कुर्ती के राइट साइड में रखेंगे और यहाँ से एक पैर का दबाव लेकर सिलेंगे। इसके बाद छोटे-छोटे कट लगा देंगे एंड जो हमारी पट्टी के एजेस हैं इसको फोल्ड कर देंगे। इसके बाद ये पट्टी हमारी रॉन्ग साइड में इस तरह से चली जाएगी, जहाँ पर हम हैंड स्टिच कर देंगे। इसके बाद ये ग्यारह इंच का जो हमने स्लीव के लिए फैब्रिक निकाला था, इसमें हमने फोल्डेड साइड से नौ इंच पर स्लीव की लेंथ लेनी है। तो मैं स्लीव की लेंथ साढ़े सात इंच पर रेडी रखूँगी। इसके बाद देखिए दो इंच आगे की तरफ जो हमारी स्ट्रिप है इसको हमने कुर्ती की वेस्ट में यूज़ करना है। तो स्लीव की लेंथ मैं नाइन इंच पर लूँगी। अब इस मार्क को सीधा कर देंगे। इसके बाद आर्म होल की विड्थ मैं साढ़े नौ इंच लूँगी। अब यहाँ से साढ़े तीन इंच पर मार्क करेंगे और यहाँ से भी हमने साढ़े तीन इंच पर ही मार्क करना है, जो मार्क हमने ऊपर किया है। और स्लीव ओपनिंग के लिए मैं साढ़े सात इंच पर मार्क करूँगी। अब इस तरह से हम इन सबको एक दूसरे से मिला देंगे और स्लीव की शेप दे देंगे। तो ये स्लीव की शेप है, इसको कट कर लेंगे। सो फ्रेंड्स, ये स्लीव हमारी कट हो चुकी है। इसके बाद देखिए ये दो इंच की जो स्ट्रिप थी इसको हमने मार्किंग पर सीधा कट कर लेना है। ये स्ट्रिप हमारी कुर्ती की वेस्ट में आएगी। तो ये हमारी स्लीव हो गई है और ये हमारी स्ट्रिप है जो वेस्ट में आएगी। तो इसको मैं थोड़ा सीधा कर लेती हूँ जहाँ से ये अनइक्वल है। तो देखिए ये हमारी दो स्ट्रिप हैं कुर्ती की फ्रंट और बैक के लिए। इसके बाद हम स्लीव की जो ये ओपनिंग है यहाँ पर एक कट लगा लेंगे जितना फोल्ड होगा, और स्लीव की दो लेयर में एक्स्ट्रा कटिंग कर लेंगे हाफ से पौन इंच फ्रंट पार्ट के लिए। सो गाइज़, अगर आप फैब्रिक ज़्यादा लेंगे तो आपकी स्लीव की लेंथ ज़्यादा हो जाएगी, बट मैं ये कुर्ती समर के लिए बना रही हूँ यानी गर्मियों के लिए बना रही हूँ, तो मैंने हाफ स्लीव रखी है। इसके बाद देखिए जो हमारी ये स्ट्रिप है इसकी जो लेंथ लेनी है इस तरह से वो अपनी कमर की फिटिंग के बराबर लेनी है। सो जितनी भी आपकी कमर की फिटिंग है सिर्फ उतना ही लें, यानी आ, कमर का हाफ जो मार्किंग है हमारी फ्रंट पार्ट की वो हमने सत्रह इंच पर की थी, तो सिर्फ मैं सत्रह इंच पर ये पट्टी कट करूँगी। तो जितनी भी अब आपकी कमर का हाफ है ये पट्टी की लेंथ उतनी लेनी है। सो दोनों पट्टी की लेंथ बराबर रहेगी और जो इस पट्टी की विड्थ है वो दो इंच है। अब इस पट्टी को चारों तरफ से हम इस तरह से फोल्ड कर लेंगे। तो दोनों पट्टियों को हमने इसी तरह से फोल्ड कर लेना है। अब देखिए कुर्ती के जो नेक की पट्टी थी वो हमने लगा ली है और रॉन्ग साइड में इस तरह से फोल्ड कर दी है। इसके बाद कुर्ती के साइड में जो हमने कलियां कट की थी फ्लेयर बढ़ाने के लिए, वो कलियां भी हमने इसके साथ सिल दी हैं।
अब यहाँ पर आप स्ट्रिप देख सकते हैं, जो दो इंच की स्ट्रिप कट की थी हमने, वो अंदर की तरफ फोल्ड कर ली है इस तरह से। तो ये हमारा सोलह इंच पर रेडी हो गई है दोनों स्ट्रिप, क्योंकि हमने इसको सत्रह इंच पर कट किया था। अब इसको हमने यहाँ कमर की साइड में लगाना है, तो उसके लिए सबसे पहले हम अपनी वेस्ट की लेंथ ले लेंगे। तो वेस्ट की लेंथ मैं यहाँ पर सिक्सटीन इंच ले रही हूँ। आप अपने मेजरमेंट के हिसाब से जो भी आपकी वेस्ट की लेंथ है वहाँ पर इस तरह से मार्क कर सकते हैं इस तरह से। तो मार्क बिल्कुल सीधा करना है। इसके बाद इस पट्टी को इस मार्क के ऊपर रखना है बीचों बीच। अब हमारी कुर्ती में जितनी भी फिटिंग आएगी ये पट्टी जो रहेगी वो बीचों बीच रहेगी दोनों के। सो इस साइड में जो भी मार्जिन है हमारी कुर्ती का उतना ही मार्जिन हम इधर मार्क कर लेंगे इस तरह से। अब ये स्ट्रिप हमारी फिटिंग के बीचों बीच आएगी यहाँ पर। अब ऊपर से और नीचे से हमने एक एक सिलाई लगा देनी है, जिससे ये स्ट्रिप कुर्ती की कमर के साथ अटैच हो जाएगी। तो देखिए इसकी ऊपर से 16 इंच की लेंथ पर हमने इस स्ट्रिप को रखा है और फिटिंग के बीचों बीच इसको चौड़ाई में रखा है। और इसके बाद ये जो दूसरी स्ट्रिप है वो मैं बैक वाले पार्ट में लगाऊंगी, तो उसको लगाने का थोड़ा सा और तरीका मैं आपको बता देती हूँ जो आसान रहेगा। सबसे पहले कुर्ती के बीच में एक सेंटर में हमने मार्क कर लेना है। इसके बाद हमने शोल्डर से इंच टेप रखना है और कमर की लेंथ लेनी है जितनी भी आएगी। तो 16 इंच की लेंथ पर मैंने मार्क किया है। अब शोल्डर की साइड से भी हम यहाँ से लेंथ ले लेंगे 16 इंच और दूसरी साइड से भी 16 इंच पर मार्क कर लेंगे। इसके बाद जो हमारी स्ट्रिप है उसको हमने बीच में से फोल्ड करना है और इसके सेंटर में एक मार्क कर लेना है इस तरह से। अब इस मार्क को हमने यहाँ कमर की साइड में रखना है। अब यहाँ से हमने देखिए बिल्कुल सेंटर से सेंटर मैच किया है। अब मैं यहाँ पर पिन लगा देती हूँ और इस स्ट्रिप को बीच में से सिक्योर कर देंगे। सो, हमने ये स्ट्रिप बिल्कुल बीच में रखनी है सेंटर में। अब दोनों तरफ से इसको भी हमने बिल्कुल इसी तरह से सिलना है जैसे मैंने पहले बताया था। सो, किनारे पर हमने यहाँ से और यहाँ से एक स्टिच लगा देनी है। एंड इसकी ये वाली जो साइड है इसको हम ओपन रखेंगे जहाँ से हमने डोरी इंसर्ट करनी है। सो गाइज इस तरह से आप देख सकते हैं ये स्ट्रिप हमने लगा दी है और दोनों साइड से ये ओपन है। सो गाइज कुर्ती का फ्रंट और बैक वाले पार्ट दोनों एक तरह से रेडी होंगे। तो ये मेरा फ्रंट वाला पार्ट है। अब इसकी राइट साइड नीचे की तरफ रखेंगे और यहाँ से हमने कंधी ज्वाइन करनी है। तो बैक वाले नेक की जो पट्टी है वो आगे की तरफ लाते हुए हमने हाफ इंच का दबाव लेकर दोनों कंधियों को इस तरह से ज्वाइन कर देना है।
इसके बाद हम कुर्ती की फिटिंग लगाएंगे। सो फिटिंग के लिए हमने कुर्ती की रॉन्ग साइड में मार्किंग कर ली है। सो आप देख सकते हैं जो मार्किंग हमने राइट साइड में की थी उतने ही मार्जिन पर हमने रॉन्ग साइड में मार्किंग की है। इसके बाद दोनों लेयर साइड से मिलाते हुए घेरे तक हमने इसकी फिटिंग कर देनी है। तो कमर के बाद मार्जिन को मैं थोड़ा हल्का कर दूंगी, यानी हाफ से पौन इंच कमर के बाद हमने दबाव लेना है और यहाँ से फिटिंग लगा देनी है। इसके बाद देखिए नीचे घेरा फोल्ड कर देंगे हाफ इंच का दबाव डबल फोल्ड करने के बाद, और इसकी स्लीव लगा देंगे जो हमने हाफ स्लीव कट की थी। सो यहाँ पर स्लीव लगाने के बाद जो हमारी कुर्ती है वो इस तरह से रेडी हो गई है। एंड अब मैं आपको दिखा देती हूँ। देखिए इस कुर्ती के प्लाजो में से थोड़ा जो फैब्रिक बचा था उसकी लेंथ में मैंने ये दो पट्टियाँ यानी दो डोरी सिली हैं। सो ये डोरी थोड़ी मैंने मोटी सी है। और यहाँ आप देख सकते हैं जो मैंने टाजल्स बनाए हैं वो कुर्ती के जो नेक कट करने के बाद चार पीस इस तरह से बचे थे राउंड शेप में, उसके मैंने टाजल्स इस तरह से बना लिए हैं और इन डोरी के साथ अटैच कर दिया है। अब एक डोरी हमारी फ्रंट में आएगी और एक डोरी बैक में आएगी, जिसको हमने यहाँ से इस तरह से इंसर्ट करना होगा। तो देखिए डोरी इंसर्ट करने के लिए मैं सेफ्टी पिन का यूज़ कर रही हूँ और ये बहुत आसानी से और टाजल्स के साथ अंदर की तरफ इंसर्ट हो रहा है इस तरह से। अब इसको हमने दूसरी साइड में निकाल लेना है और इसके बाद अब हमने बैक वाली जो डोरी है वो इंसर्ट करनी है। उम्मीद करती हूँ गाइज़ आपको ये वीडियो अच्छे से समझ आ गया होगा और वीडियो में कोई ऐसी बात जो आपको समझ नहीं आई है तो आप मुझे कमेंट में पूछ सकते हैं। तो लीजिए दोनों डोरी हमने इंसर्ट कर दी है। इसके बाद हमने अपनी कमर की फिटिंग के अकॉर्डिंग थोड़ा सा यहाँ पर इस तरह से टाइप कर लेना है। सो गाइज़ इस तरह से ये हमारी हैवी घेरा कुर्ती रेडी हो चुकी है एंड इस कुर्ती का जो फाइनल लुक है वो आप देख सकते हैं। एंड इस कुर्ती को मैंने सेम फैब्रिक प्लाजो के साथ टीम अप किया है। ये प्लाजो मैंने 2 मीटर फैब्रिक से बनाया है जिसमें काफ़ी ज़्यादा फ्लेयर हैं और इस प्लाजो का वीडियो मैं पोस्ट कर चुकी हूँ। तो ये 2 मीटर में हैवी घेरा प्लाजो किस तरह से बनाया जाता है उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स और पिन कमेंट में दे दूँगी। सो सबसे पहले आपको ध्यान रखना है जो आपको फैब्रिक की विड्थ लेनी है वो थोड़ी ज़्यादा लेनी है, जिससे हमारा प्लाजो घेरे वाला बनेगा और हमारी कुर्ती का जो फ्लेयर है वो भी एक्स्ट्रा बनेगा। सो गाइज़ इन आने वाली गर्मियों में आप ये एक बार ट्राई ज़रूर करें, बहुत ही ज़्यादा ट्रेंडी और कंफर्टेबल आउटफिट है, तो आप इसको एक बार ट्राई ज़रूर करें। ये प्लाजो कुर्ती सेट मैंने summers के लिए बनाया है, तो इसमें मैंने ये हाफ स्लीव रखी है। अगर आप फैब्रिक थोड़ा सा एक्स्ट्रा लेंगे तो आपकी फुल स्लीव हो जाएंगी, जहाँ तक भी आपको स्लीव पहनना पसंद है। सो स्लीव आप अपनी चॉइस के हिसाब से ले सकते हैं। वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं एंड वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके शेयर ज़रूर कर दें, क्योंकि ज़्यादातर लोग वीडियो देख लेते हैं बट लाइक करना भूल जाते हैं। अगर आप वीडियो लाइक करते हैं तो हमें अच्छे से अच्छे डिज़ाइन बनाने के लिए मोटिवेशन मिलता है आपके लाइक और सपोर्ट की वजह से।
और अगर आप मुझसे डायरेक्ट कनेक्ट होना चाहते हैं तो आप मुझे इंस्टाग्राम और मेरे Facebook page पे ज़रूर फॉलो करें। दोनों का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स और पिन कमेंट में दे दूँगी, जहाँ से आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। सो गाइज़, इसी के साथ वीडियो कंप्लीट होता है। मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ नए आइडियाज़ के साथ। तब तक के लिए bye, take care, thanks for watching this video.